प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज आप सभी के समक्ष एक लड़की की जन्म कुंडली अध्ययन करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। इनकी जन्म की डिटेल्स आप देख ही पा रहे हैं। एक दिसंबर 2001 दोपहर में बारह बजकर के पंद्रह मिनट और जन्म स्थान जो है वो है बाड़मेर, राजस्थान। इसके अनुसार आप इनकी कुंडली को देखेंगे तो कुंडली बनती है कुंभ लग्न और वृषभ राशि की। एक बात ध्यान रहे, जब आप इनकी कुंडली का निर्माण करेंगे तो वहाँ पर इनका मकर लग्न भी आपको दृष्टिगोचर हो सकता है, क्योंकि संधि काल का लग्न है, लग्न परिवर्तन के समय का है। ऐसी स्थिति में कई बारी ये कन्फ्यूजन होता है, लेकिन मैंने इनकी हस्तरेखा से और इनके चेहरे की बनावट से जो सही लग्न है उसका निर्धारण कर लिया है। तो इसीलिए इनका जो लग्न है कुंभ लग्न ही सही है। इसके अनुसार ही आप कुंडली बनाइए और इसके अनुसार ही आप देखिए। सबसे पहले देखिए इनका जो लग्न और राशि का स्वामी है, लग्न का स्वामी शनि और राशि का स्वामी शुक्र, दोनों आपस में मित्र है। जब भी राशि और लग्न के स्वामी मित्र हो तो जीवन में सफलता के लिए अच्छे रहते हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये लग्न वायु तत्व का है, राशि अग्नि, माफ कीजिएगा, पृथ्वी तत्व की है, जिसके कारण वायु और पृथ्वी दोनों में सामंजस्य नहीं है। पृथ्वी का काम स्थिर होकर के कार्य करना है और वायु का काम प्रवाहित होते रहना है, जिसके कारण मन में कंफ्यूजन, चिड़चिड़ापन, कार्य में विलंब, परेशानी, संघर्ष बढ़ जाता है, देरी का प्रभाव भी उत्पन्न हो जाता है। इसके पश्चात आप देखिए कि यहाँ पर किसका प्रभाव ज़्यादा रहेगा, अगर इसका निर्धारण करना है तो आप देखिए यहाँ पर लग्न में ही मंगल बैठे हैं, यानी मंगल का काम क्या रहेगा, जल्दीबाजी में काम करना, उग्रता को बढ़ाना, गुस्से को बढ़ाना, जो भी अपने मन में हो सीधे सामने वाले को बोल देना बिना किसी हिचक के, बिना किसी डर के, और जोशीला स्वभाव, उत्साह से भरा हुआ स्वभाव ये मंगल प्रदान करेंगे। पराक्रम भाव के स्वामी भी है, दशम भाव के स्वामी भी है, लग्न में बैठे हैं तो पराक्रमी मेहनती बनाएंगे। और ये बोल सकते हैं कि गुस्सा क्रोध ज़्यादा रहेगा, ज़्यादा सोचना, जल्दीबाजी में कार्य करना, जल्दी एक्शन ले लेना, ये सब स्वभाव में देखने को मिलेगा इस मंगल के कारण। यहाँ पर वैसे मंगल कमजोर नहीं है, क्योंकि शत्रु की राशि में मंगल बलवान हो जाते हैं और लग्न में होकर के इनके स्वभाव को गुस्सैल उग्र बनाने का काम ये अवश्य करेंगे। इसके पश्चात यहाँ लग्ने शनि चतुर्थ भाव में बैठे हैं, जीवन में भूमि, भवन, वाहन का एक से अधिक मात्रा में सुख देने का काम ये करेंगे। चतुर्थ भाव में चंद्रमा के साथ है, चंद्रमा उच्च राशि में है, पूर्णिमा के पास का चंद्रमा है तो ये शुभ ग्रह बना हुआ है। लेकिन शनि और चंद्रमा का साथ में होना दशम भाव में विष योग बनाता है, माफ कीजिएगा चतुर्थ भाव में विष योग बनाता है। और इस विष योग का प्रभाव मानसिक चिंता के रूप में, टेंशन, चिड़चिड़ापन, जिद्दीपन, इन सब के रूप में देखने को मिलेगा। चतुर्थ भाव में है तो अधिक बातें सोचना और हर चीज़ की चिंता करते रहना, सभी के लिए सोचना, सभी के लिए करना, इस तरह की बातों को बढ़ाएगा। लेकिन मैंने आपको पूर्व की वीडियो में बताया है कि जब भी शनि चंद्रमा साथ में हो, शनि की दृष्टि सूर्य पर हो, तो ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए बहुत करता है, लेकिन उसको दूसरों से जो श्रेय मिलना चाहिए, जो क्रेडिट मिलना चाहिए, वो नहीं मिलता है। और यहाँ पर भी वही बात होगी, चंद्रमा का कमजोर होना ये बताता है कि दूसरों के लिए सेवा करना, दूसरों के लिए सोचना, दूसरों के लिए अपने पैसे तक खर्च कर देना, लेकिन बदले में केवल धोखा और बल्कि बदनामी मिले, ये बात देखने को मिलेंगी। जिसका भला करेंगे उससे बुराई मिलेगी, ये बात देखने को मिलेगी। चतुर्थ भाव दोस्त मित्र आदि का होता है, तो ऐसी स्थिति में जिनसे जुड़ेंगे दोस्त मित्र आदि से, वो भी केवल स्वार्थ सिद्धि के लिए जुड़े, कार्य मतलब जो इनके साथ जुड़ते हैं वो अपना कार्य निकलवाने के लिए जुड़े और फिर इनसे दूर हो जाए, ये सब बातें भी अधिक बढ़ती नजर आएंगी। वैसे देखिए, एक बात आपको बता दूं कि इनके जो बारहवें द्वितीय भाव के स्वामी हैं वो पंचम भाव में बैठे हैं। जब भी द्वितीय भाव का स्वामी पंचम भाव में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति अधिक बोलने वाला बन जाता है। अधिक चिंता तो ये करते ही है, लेकिन द्वितीय भाव के स्वामी का पंचम भाव में बैठना व्यक्ति को वक्ता बनाता है। यहाँ बुध भी अच्छे हैं, गुरु भी पंचम भाव में बैठ करके ज्ञान बुद्धि विवेक को बढ़ा देंगे, जिसके कारण सभी से बातें करना, और देखिए शुक्र का प्रभाव भी यहाँ पर ज्यादा है। ऐसी स्थिति में लड़का हो लड़की हो, विपरीत लिंग हो, कैसा भी कोई क्यों ना हो, सभी से मिलजुल करके बातें करना, हंसी मजाक करना, ये सब स्वभाव में बढ़ जाता है। और गुरु के प्रभाव से ज्ञान बुद्धि तो है ही, तो सभी को अपनी बातों से प्रभावित करना ये स्वभाव में बढ़ जाता है। हालांकि गुरु राहु के साथ में है, जो कई बार पेट संबंधी रोगों को बढ़ा सकते हैं, लेकिन पंचम भाव में होकर के ज्ञान बुद्धि विवेक और तेज माइंड का ये अवश्य बनाएंगे। मैंने आपको बताया था कि केतु भी पंचम लाभ भाव में बैठ करके भाग्यशाली बनाने का कार्य करते हैं, तो इसीलिए ये केतु भाग्यशाली बनाएंगे, जीवन में सुखों को देने का काम करेंगे। यहाँ पर दशम भाव में सूर्य दिग्बली है, मंगल लग्न में है। ऐसी अवस्था में अगर सरकारी नौकरी के लिए प्रयास किया जाए तो उसके भी योग यहाँ पर अच्छे बनते हैं। शुक्र बुध लग्न के कारक ग्रह सबसे प्रमुख ग्रह बनते हैं और दोनों का दशम भाव में बैठना, शनि की दृष्टि होना, ये कहीं ना कहीं अच्छे उच्च पदों पर ले जाने का कार्य करे, शासन प्रशासन से अच्छा सहयोग मिले, ये सब बातें बढ़ जाती है। इसीलिए ये गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें तो सफलता के योग अवश्य बनते हैं। मैंने आपको बताया है गवर्नमेंट जॉब के लिए आप सूर्य अन्य ग्रहों को दशम भाव की स्थिति को तो देखिए, लेकिन सबसे पहले आपको चंद्रमा को देखना चाहिए। यहाँ चंद्रमा को देखिए, चंद्रमा इनके पीड़ित है, थोड़े कमजोर हो रहे हैं, जिसके कारण जो प्रयास इनके द्वारा होना चाहिए वो न हो, ये बातें बढ़ जाती है। चिंता टेंशन के कारण, अधिक बातें सोचने के कारण पढ़ाई में मन ना लग पाना और फिर किसी कारण से पढ़ाई ध्यान उससे भटक जाना, पढ़ाई ढंग से ना कर पाना, ये सब बातें बढ़ जाती है। और रही सही कसर ये राहु भी पूरा करेंगे, पंचम भाव में होकर के शिक्षा में बाधा उत्पन्न करने का कार्य करेंगे। और रही सही एक और बात है कि राहु की महादशा भी इनको चल रही है, यानी सभी प्रकार से शिक्षा हेतु जो योग चल रहे हैं वर्तमान में वो कमजोर है और कहीं ना कहीं इनकी शिक्षा को बाधित करने का कार्य अधिक कर रहे हैं। यहाँ पर राहु गुरु के साथ बैठे हैं, लेकिन ये बात है कि इनकी दशा आ जाने से ये अपने विशेष प्रभावों को देने का कार्य करेंगे। और पंचम भाव में राहु हो तो कई बार फिर मोबाइल, इंटरनेट या फिर जो जितने भौतिक चीज़ें होती है, मेटेरियलिस्टिक जितनी भी चीज़ें होती है, उनके प्रति रुझान बढ़ जाता है। अपनी सजावटों पर, अपने सुखों पर अधिक खर्च करना, बिना सोचे विचारे कई बार खर्च करना, ये सब प्रभाव बढ़ जाता है। राहु की दशा भी है तो अपने सुखों पर, लग्जरी पर अधिक खर्च ये करेंगे भी, जिसके कारण भी ये बोल सकते हैं कि सुखों की ओर अधिक ध्यान होने से अपनी पढ़ाई पर, अपनी शिक्षा पर इतना ध्यान नहीं दे पाएंगे। और शनि चंद्रमा साथ हो तो ये चिड़चिड़ा चिंता का प्रभाव बनाता ही है, आप सभी जानते ही है, जिसके कारण भी फिर ऐसा व्यक्ति अपनी पढ़ाई में ध्यान न लगा पाए, थोड़ा इनके स्वभाव के कारण ये मतलब मानसिक चिंता अधिक करे और पढ़ाई फिर याद भी ना रहे, इस तरह की बातें बढ़ जाती है। छठे भाव से कंपटीशन का देखा जाता है, प्रतियोगिता परीक्षाओं को देखा जाता है। यहाँ के स्वामी चंद्रमा उच्च राशि में जरूर है, लेकिन शनि के साथ है, यानी संभव है कि एक बारी में परिणाम न मिले, अधिक प्रयास करना पड़े। ये मंगल के कारण उग्रता, क्रोध, जल्दीबाजी में कार्य करना, जल्दी सब मिल जाए, ये सब इनके मन में रहेगा। लेकिन शनि के प्रभाव से, चंद्रमा के साथ प्रभाव से विलंब होगा, कार्य में देरी होगी। इसीलिए कोशिश ये करना चाहिए कि जीवन में धैर्यपूर्वक ही आगे बढ़ा जाए, जल्दीबाजी करने जाएंगे तो परेशानी अधिक मिलेंगी। यहाँ नवमांश में भी मंगल बुध राहु का साथ में आ जाना, ये भी उग्रता क्रोध को तो बढ़ाता ही है और कहीं ना कहीं वही सब बातें यहाँ पर थोड़ी कमजोर हो रही है। तो इसलिए यहाँ पर कहा जाए तो ध्यान रखने योग्य बात है कि मंगल शनि की स्थिति को बैलेंस करना है, इनके योग को बैलेंस करना है, जिससे कहीं ना कहीं इनके ग्रहों की स्थिरता बने और ये अपना अच्छा प्रभाव ले सके। अब आइए पहले इनके प्रश्नों की ओर ध्यान देते हैं, फिर हम आगे देखते हैं कि क्या और की स्थिति इनकी कुंडली में बन रही है। सबसे पहला प्रश्न इनका सरकारी नौकरी से ही जुड़ा हुआ है। जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर योग अवश्य बनते हैं, लेकिन कमजोर चंद्रमा एक बारी में परिणाम भी नहीं लेने देगा और इनके मन को उसमें स्थिर भी नहीं होने देगा, इसलिए अधिक प्रयास करना पड़ेगा। अन्य लोग अगर दो घंटे प्रयास करते हैं तो इनको चार घंटे करना पड़ेगा, तब जाकर के सफलता मिलेगी। और किस क्षेत्र में मिलेंगी तो देखिए पंचम भाव में गुरु है, मजबूत है, द्वितीय भाव के स्वामी भी है, ज्यादा ये बोलते भी होंगे, इसलिए इनको ये चाहिए कि ये अपनी वाणी से जुड़ा ही काम करे और टीचिंग आदि की फील्ड में जाए, शिक्षा देना, सलाह देना, इस तरह की फील्ड में जाए, इनको सफलता वहां पर ज़्यादा मिलेंगी। अब इसलिए इनके लिए अगर देखें कि पूरी तरह से क्या सरकारी नौकरी के योग बन रहे हैं, तो उसमें यहाँ पर यही सवाल आता है कि इनके राहु की स्थिति, राहु की दशा, शनि चंद्रमा का साथ में होना, ये सरकारी नौकरी नहीं लगने के योग को बताती है। अब ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि देखिए वृषभ राशि में ये ग्रह अवस्था है, राहु और केतु का प्रभाव जिस तरह का है, ये इनको आराम पसंद, मंगल जरूर मेहनत करवाने के लिए प्रेरित करते हैं, लेकिन शनि का जिस तरह की राशि में प्रभाव है, यहाँ पर इनकी चंद्र कुंडली लग्न से ज्यादा बलवान नजर आती है। क्यों? क्योंकि चंद्र कुंडली में अधिक ग्रह है, और चंद्रमा के साथ में अधिक ग्रह, ऊपर से अधिक ग्रहों का प्रभाव चंद्र कुंडली पर आ रहा है। ऐसी अवस्था में चंद्र कुंडली अपना अधिक प्रभाव देती है और उसके अनुसार भी आप देखें तो यही बात बन रही है कि मेहनत, ऊर्जा, जोश इनके अंदर अच्छा है, लेकिन ये कार्य को टाले, लापरवाही थोड़ी बरते और जितना फोकस होकर के काम करना चाहिए वो ना करे। व्यक्ति का भाग्यशाली होना भी इसमें बाधक होता है। देखिए, व्यक्ति भाग्यशाली हो तो उसको भाग्य के चलते सब मिलता है, लेकिन जिस क्षेत्र में स्वयं का प्रयास करना हो वहां पर बैठे बिठाए कुछ नहीं मिलता, वहां स्वयं की मेहनत ही काम आती है। इसीलिए कहीं ना कहीं लापरवाही और कहीं ना कहीं उसमें ध्यान न देना, फोकस इतना न रखना, इनको पीछे रखने का कार्य करेगा, उससे बचाव कर लेते हैं तो जाकर के कह सकते हैं कि इनके सरकारी नौकरी के योग बनेंगे। तब जाकर के फिर ये बात तय होगी कि आगे सूर्य की अंतर्दशा जो है, फिर मंगल की जो अंतर्दशा है, ये इनको कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी के योग उसमें बनाती नजर आएंगी। लेकिन पहला काम स्वयं से लापरवाही को छोड़ना, अपने फोकस को बढ़ाना, व्यर्थ की चीज़ों से स्वयं को दूर रखना जरूरी है, क्योंकि राहु भी पंचम भाव में बैठ करके मित्रों की संख्या बहुत अधिक बढ़ा देता है और फिर उनके साथ ही लगे रहना, वो ज़्यादा बातें करते रहना, ये सब चीज़ें इनके सफलता में बाधक सिद्ध होंगी, जिससे इनको बचना चाहिए। इसके पश्चात इनका दूसरा प्रश्न है, इनका विवाह कब होगा। देखिए, एक बात मैं बता दूं, शनि चंद्रमा के योग से मैंने आपको पूर्व की वीडियो में बताया है कि जब भी ये दोनों साथ में हो तो ऐसा व्यक्ति दूसरों पर विश्वास जल्दी कर लेता है और फिर उसे धोखा मिलता है। यहाँ पर आप देखिए, पंचम भाव के स्वामी, सप्तम भाव के स्वामी बुध और सूर्य दोनों साथ में दशम भाव में बैठे हैं। ये योग प्रेम विवाह को दर्शाता है। नवमांश कुंडली से भी देखिए, सप्तम भाव का स्वामी और नवम भाव का स्वामी दोनों के दोनों साथ में बैठे हैं लग्न में ही, तो ये भी लव मैरिज के योग को बताता है। अब ऐसी अवस्था में आप देखिए कि लव मैरिज के योग है, लेकिन चंद्रमा पूरी तरह से पीड़ित है। इसका अर्थ यही है कि यहाँ पर लव मैरिज होने में बहुत परेशानी आएगी या फिर बाधा का सामना करना पड़ेगा, वो फिर घर परिवार वालों की तरफ से हो या अन्य किसी प्रकार से। अब योग लग्न में भी है, नवमांश में भी है और मंगल का जिस तरह का प्रभाव आया है, ऐसे में घर परिवार वालों से लड़ झगड़ करके, गुस्सा करके, जिद करके स्वयं की मर्जी से विवाह कर लिया जाए, ये योग यहाँ पर अधिक बढ़ जाता है, जो इनके लिए नकारात्मक है और परेशानियों को देने वाला है। इसीलिए इनको मेरी ओर से यही सलाह है कि प्रेम विवाह की ओर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वहां पर केवल और केवल परेशानी के इनको दूसरा कुछ नहीं मिलेगा। क्योंकि शनि चंद्रमा का योग होता है तो ये कहीं ना कहीं प्रेम विवाह करने पर शीघ्र ही या तो विवाह विच्छेद करवा दे, पहले तो प्रेम विवाह होने ही ना दे और हो भी जाए तो विच्छेद करवा दे, ये बात बनती है। इसीलिए यहाँ पर इनको सलाह यही रहेंगी कि प्रेम विवाह से बचे तो ही अच्छा जीवन ये आगे देख पाएंगी। और बात रही यहाँ पर जो इन ग्रह युति की, तो ये बात बन जाएंगी कि अगर प्रेम विवाह ना करे इस तरह के योग में, तो विवाह होने के बाद जिससे विवाह होता है वो अच्छा प्रेम करने वाला, अच्छा साथ देने वाला व्यक्ति हो, ये सब बातें बढ़ जाती है।
इसीलिए इनको प्रेम विवाह से बचाव करना चाहिए। अब बात आती है कि विवाह कब होगा। ऐसी स्थिति में अगर देखा जाए, वर्तमान में राहु में शुक्र की अंतर्दशा है। अब राहु में शुक्र की अंतर्दशा है तो शुक्र विवाह के लिए कारक ग्रह की श्रेणी में आता ही है। ऐसी अवस्था में तो वर्तमान में योग अच्छे हैं, लेकिन आप देखिए कि यहाँ पर इनकी कुंडली में शनि का प्रभाव लग्न पर भी है, मंगल भी लग्न में बैठे हैं तो ये मांगलिक है, जिसके कारण इनको विवाह कुंडली मिलान करके ही करना चाहिए। साथ ही यहाँ पर यह बात भी है कि शनि की दृष्टि सप्तमेश पर भी है। चंद्र कुंडली से भी देखें तो सप्तमेश पर यहाँ पर दृष्टि जो है शनि की पड़ ही रही है, मंगल के ऊपर भी और सप्तम भाव पर भी पड़ रही है, यानी सभी प्रकार से यहाँ पर विवाह में विलंब के योग है। अब एक बात देखिए कि जब भी जन्म कुंडली में शनि चंद्रमा साथ हो तो ये भी ये बात बढ़ाते हैं कि विवाह जो हो वो अधिक देरी से हो या कई बारी 28 वर्ष के बाद से विवाह के योग बने, ये बातें बढ़ जाती है। ये मंगल का प्रभाव, शनि चंद्रमा का प्रभाव, गुरु राहु साथ में होना, ये सब स्थिति भी विवाह हेतु यही योग बढ़ाती है, जिसके कारण यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि विवाह में देरी का प्रभाव ज़्यादा है। राहु में मंगल की दशा 2028 में चालू होंगी, उसके पश्चात जो गुरु में गुरु की महादशा, गुरु की महादशा में गुरु की अंतर्दशा आएंगी, वहीं पर इनके विवाह के योग बनते हैं, यानी 2029 में इनका विवाह हो, इसी तरह के योग इनकी कुंडली में बनते हैं। शीघ्र विवाह करना भी परेशानी सूचक है, इसीलिए उससे बचना ही सर्वश्रेष्ठ रहेगा। क्योंकि आप एक बात देखिए, जब भी मंगल का प्रभाव हो और शनि चंद्रमा साथ हो, ऐसी स्थिति में ऐसे कई उदाहरण मेरे पास है कि जहां पर विवाह शीघ्र हो गया और फिर परेशानी यहाँ पर देखने को मिली। इसलिए मैं कहूँगा कि धैर्य रखना, पहले अपने करियर की ओर ध्यान दे, अपनी पढ़ाई पर अच्छा फोकस रखे और अगर सरकारी नौकरी चाहिए तो पूरी मेहनत उसके लिए करे, तब जाकर के आगे फिर विवाह के लिए सोचना चाहिए, जो इनके लिए अच्छा भी रहेगा। विवाह में वैसे तो देखिए नवमांश कुंडली के सप्तम भाव में गुरु केतु बैठे हैं और ये भी यही बात बताते हैं कि जिससे विवाह हो वो स्वयं ज्ञानवान रहे, अच्छी शिक्षा देने वाला रहे, टीचिंग आदि से जुड़ा जॉब करने वाला रहे और सभी का सा, सा, मतलब सभी को साथ लेकर के चलने वाला, सभी के लिए अच्छा करने वाला और धार्मिक आदि कार्यों से परिपूर्ण रहेगा। ये बात भी है कि यहाँ पर गुरु का प्रभाव अच्छा हो गया है, यहाँ सप्तम भाव में बैठे हुए हैं, केतु के साथ जरूर है, लेकिन जिससे विवाह हो उसके स्वभाव को ये अच्छा करते हैं, तो ये बात अच्छी है। इसके साथ में ये बात जरूर है कि यहाँ पर इनका प्रश्न ये भी था कि जिससे विवाह होगा वो सरकारी नौकरी में होगा क्या, तो मैं बता दूं कि यहाँ पर उसके योग भी बिल्कुल भी नहीं है। सरकारी नौकरी में नहीं, प्राइवेट टीचिंग से जुड़ा जो भी करेगा लड़का, लेकिन प्राइवेट नौकरी करेगा, वो बात ज़्यादा नजर आती है। हालांकि लग्न कुंडली में सूर्य है सप्तम भाव के स्वामी, तो वो सरकारी नौकरी के योग बताते हैं जिससे विवाह हो, लेकिन ये बात है कि यहाँ पर इस तरह के योग नवमांश में रिपीट नहीं हुए हैं। और दूसरे नंबर पर ये जहाँ पर भी विशेषकर ये बोल सकते हैं कि जहाँ पर भी लड़का रहेगा अच्छे उच्च पदों पर रहेगा गुरु के प्रभाव से, इसीलिए वो बात अच्छी है, लेकिन सरकारी नौकरी में योग हो इस तरह की कोई स्थिति नहीं बनती है। इसके पश्चात इनका एक प्रश्न ये भी था कि ये इनके किसी से ये मतलब प्रेम करते हैं, वो भी करता है, घर परिवार वाले सब तैयार है, इनके घर परिवार वाले तैयार नहीं है। तो वही बात यहाँ पर आ गई, शनि चंद्रमा है, लव मैरिज ये होने नहीं देता, कर लिया जाए तो परेशानी बढ़ाता है, तो उससे दूर ही रहे। वहाँ पर विवाह के योग लग्न कुंडली के अनुसार नहीं बनते हैं, आप मांगलिक भी है, जिसके कारण झगड़ा विवाद करके विवाह कर भी लिया जाए तो परेशानी का सूचक बनेगा, क्योंकि इसी के कारण घर में कलह कलेश बढ़े। जब भी सप्त चतुर्थ भाव पर शनि, मंगल, सूर्य आदि जैसे पापक ग्रहों का प्रभाव हो तो ये कहीं ना कहीं घर में कलह कलेश को बढ़ाने का काम करता है, झगड़े विवाद की स्थिति को निर्मित करता है। तो उससे बचने के लिए कोशिश करें कि किसी प्रकार से भी आप मतलब लव मैरिज की ओर ना जाए और ना ही इसके हेतु घर परिवार वालों से विवाद करें, तो ही आपके लिए अच्छा प्रभाव मिल पाएगा। इसके बाद इनका प्रश्न है कि विवाह के पश्चात ये पढ़ाई कर पाएंगे क्या? तो देखिए मैं कहूँगा बिल्कुल इसके योग बनते हैं। किस प्रकार? इनकी गुरु की महादशा आगे चालू होने वाली है। 2029 के समय पर गुरु की महादशा रहेंगी और गुरु यहाँ लग्न नवमांश कुंडली के सप्तम भाव में है। ऐसी स्थिति में यह देखने को मिला कि गुरु के प्रभाव से विवाह के उपरांत ये पढ़ाई कर पाए, इसके योग अवश्य बनते हैं, लेकिन विवाह होने में ही देरी है, इसीलिए कोशिश करें कि अभी ही अपनी पढ़ाई, अपने ध्यान को भटकने ना दे और अभी शिक्षा आदि अच्छी ग्रहण करने का प्रयास करें, जिससे परिणाम आगे अच्छा मिल सके और किसी प्रकार की परेशानी का सामना इनको नहीं करना पड़े। फिर इनके कुछ वही सामान्य प्रश्न कि इनको कुछ याद नहीं रहता है या जल्दी भूल जाते हैं। नौकरी से जुड़ा इनका प्रश्न जरूर है। वर्तमान में इनको राहु की महादशा और उसमें शुक्र की अंतर्दशा चल रही है, दोनों का संबंध देखें छठे आठवें का संबंध है, यानी ये दशा नौकरी देने में सक्षम है। विशेषकर इसमें एक और अन्य चीजें अंतर्दशा आदि मिलाने पर पता चला कि जब इनको राहु में शुक्र और शुक्र में चंद्रमा की अंतर्दशा चलेंगी तब जाकर के नौकरी का योग इनके लिए बन पाएगा। तो वो समय इनके लिए आ रहा है इसी वर्ष 2023 में ही अप्रैल के बाद, तो वो समय पर ये नौकरी के लिए प्रयास करें, वहां पर सफलता के योग अच्छे हैं और ऐसी सफलता मिलेंगी कि लंबे समय तक वहां पर नौकरी कर पाएंगे। क्योंकि शनि चंद्रमा का साथ होने पर यह बात बनती है कि नौकरी में बार बार भटकाव करे या बार बार चेंजेस करे, बार बार मन इनका भटके, बार बार उसमें मतलब चेंजेस के कारण स्थिरता न मिल पाए, सफलता न मिल पाए, ये बातें बढ़ती है। लेकिन आगे आने वाले समय पर स्थिर होकर के कि एक ही एक ही जगह पर इनको कार्य करना है, यही सोच करके आगे बढ़े तो इनको सफलता अच्छी मिल जाएंगी और जीवन पर्यंत जो प्रभाव मिलेगा वो अच्छा मिलेगा। तो इसीलिए 2023 में ही अप्रैल के बाद मई और जून के समय पर नौकरी के योग अच्छे हैं, वहीं पर सफलता के योग बनते हैं, वहीं पर अच्छा परिणाम आगे उससे मिलता नजर आएगा नौकरी के लिए। वो भी टीचिंग से जुड़ी ही नौकरी इनके लिए आती है, वही ये करना भी चाहती है, तो उसी में आगे बढ़े, वो अच्छा भी रहेगा। अब इसके बाद इनके लिए देखिए कुंडली में अगर देखा जाए तो कुछ कमजोरी वाला पक्ष तो बना है, विशेषकर इस शनि चंद्रमा के कारण। इसी के कारण सरकारी नौकरी में बाधा, इसी के कारण प्रेम विवाह में बाधा, इसी के कारण अन्य से धोखा, इसी के कारण घर में कलह कलेश की स्थिति बनना, इसी के कारण इनको याद ना रहना, यानी इनकी सभी परेशानी, जो भी इनके प्रश्न आप देखेंगे सभी परेशानी के पीछे शनि चंद्रमा का ही योग है। एक और बात मैं आपको बता दूं कि इनका एक प्रश्न ये भी था कि इन्हें कहीं ना कहीं कुछ माइग्रेन, अस्थमा और कुछ मतलब धूप से एलर्जी आदि इस तरह के जो रोग है वो भी है इनको, तो वो भी कहीं ना कहीं शनि चंद्रमा का ही प्रभाव है। शनि लग्न के स्वामी और चंद्रमा छठे भाव के स्वामी, दोनों का कंजंक्शन चतुर्थ भाव में, उस पर मंगल और सूर्य जैसे पापक ग्रहों की दृष्टि, शुक्र बुध का प्रभाव इतना असर नहीं दे पाएगा जब पापक ग्रहों का प्रभाव अधिक हो। ऐसी अवस्था में लग्नेश और षष्ठेश का साथ में होना और मंगल जो तीसरे भाव के स्वामी है इनका साथ में होना, ये कहीं ना कहीं रोगों को बढ़ाता है। शनि चंद्रमा का साथ होने पर ही आ, मतलब ये बोल सकते हैं अस्थमा आदि जैसे रोग होते हैं। सूर्य पर पड़ती शनि की दृष्टि माइग्रेन आदि जैसे रोगों को बढ़ाती है। इसीलिए यहाँ पर क्या चाहिए कि इनके शनि चंद्रमा के प्रभाव को शुभ किया जाए। ये शुभ होंगे तो इनके जीवन की सभी जो परेशानी है वो ठीक हो जाएंगी, ये अपनी परेशानियों से मुक्त हो जाएंगी। इसीलिए इनको सबसे पहले चाहिए कि ये सबसे पहले हनुमान चालीसा का प्रतिदिन तीन बार पाठ करना चालू करें। प्रतिदिन सुबह मेडिटेशन भी किया करें, ध्यान किया करें, योग प्राणायाम किया करें, जिससे स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। दूसरे नंबर पर शिवजी के मंदिर प्रतिदिन जाना चाहिए। शिवजी पर दूध में काले तिल मिला करके उससे शिवजी का अभिषेक करना चाहिए, प्रतिदिन करना चाहिए। और नमः शिवाय का अधिक से अधिक जाप करना चाहिए। सफ़ेद वस्तु का अधिक दान किया करें, विशेषकर सोमवार के दिन, पूर्णिमा के दिन, अमावस्या के दिन, विशेषकर चावल या फिर शक्कर आदि जैसी सफ़ेद चीज़ों का दान करना शुभ परिणाम इनको देता नजर आएगा। उससे चंद्रमा शुभ भी होंगे और परिणाम भी अच्छा रहेगा। यहाँ पर कोशिश करें एक चांदी की चेन अपने गले में धारण करके रखें, जिससे भी यहाँ पर जो प्रभाव है शनि चंद्रमा की युति का वो भी शुभ होगा और जीवन में तरक्की के लिए अच्छा रहेगा। किसी मंदिर में अवश्य जाना चाहिए जिससे गुरु राहु का प्रभाव अच्छा हो। और मंगल के कारण भी यहाँ पर वैवाहिक जीवन में परेशानी, उग्रता, गुस्सा ये सब बढ़ जाता है और कहीं ना कहीं फिर सीधे मुंह पर बोल देना, अन्य से फिर झगड़ा विवाद होना, ये सब बातें बढ़ जाती है। उसको ठीक रखने के लिए जो हनुमान चालीसा का कहा है पाठ करने को, वो अवश्य करें। गाय को गुड़, चने की दाल या फिर हरा चारा, जो भी स्थिति बन पाए समय समय पर खिलाते रहना चाहिए, जिससे अच्छा परिणाम मिल सके। इन उपायों को करने से जीवन में स्थिरता बनेगी। सूर्य को अर्घ प्रतिदिन देना चाहिए, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ भी करना चाहिए, क्योंकि इससे सूर्य तो बलवान होंगे ही। सूर्य दशम भाव में दिग्बली है, अच्छे हैं, लेकिन शनि की दृष्टि है, चंद्रमा पीड़ित है, तो वो दोनों का शुभ परिणाम मिलेगा। और ये दोनों जब शुभ होंगे तो जीवन में सब क्षेत्रों में सफलता के योग बन जाएंगे। जैसा मैंने कहा, सभी परेशानी के पीछे मूल कारण शनि चंद्रमा की युति ही है। इसको ठीक कर लिया जाए तो परिणाम अच्छा मिलेगा। शनि चंद्रमा से माता को भी अधिक चिंता रहना, माता के भी घुटनों में, कमर में, पीठ में दर्द रहना, ये सब बातें देखने को मिल जाती है। और इनको चाहिए कि अपनी माता से संबंध बहुत अच्छे रखें, माता का प्रतिदिन आशीर्वाद लें, माता से मतलब जितने अच्छे संबंध रखेंगे उतना अधिक शनि चंद्रमा का प्रभाव अच्छा रहेगा। स्त्री वर्ग का सम्मान करना और कोशिश ये करें कि देखिए शुक्र का प्रभाव विपरीत लिंग के प्रति अधिक आकर्षण को बढ़ाएगा, तो इसीलिए कोशिश करें कि उनसे थोड़ा बचाव ही करें, क्योंकि शुक्र के प्रभाव पर शनि की दृष्टि होने से ये कहीं ना कहीं इतना अच्छा योग नहीं होता है। फिर ऐसी स्थिति में प्रेम विवाह के योग तो खैर बनते नहीं, और कहीं ना कहीं फिर अन्य से अफेयर आदि ज़्यादा रहने के कारण वो भी मानसिक चिंता प्रदान करता है। इसीलिए मैं कहूँगा उससे बचाव करना अच्छा रहेगा और वही थोड़ा जीवन में सफलता भी देगा।
ये जितने उपाय बताए हैं वो करें। गणेश जी की पूजा भी अधिक से अधिक करते रहे। प्रतिदिन अगर संभव हो तो शिव जी के साथ में गणेश जी के मंदिर भी जाना चाहिए और गणेश जी पर दुर्वा आदि भी अर्पित किया जाए तो ये राहु के प्रभाव को अच्छा करेगा। वर्तमान में राहु की ही महादशा है जो शिक्षा में, अन्य कार्यों में इनको बाधा बनती हुई नजर आ रही होंगी, क्योंकि राहु की दशा शिक्षा में थोड़ी रुकावटों को बढ़ाती है, मन स्थिर नहीं होने देती और शनि चंद्रमा भी यही करेंगे, जिसके कारण जो परेशानी है, चिंता है और बढ़ जाएंगी। इसीलिए ये जो उपाय बताए हैं इनको करते हुए अगर ये आगे बढ़ती है तो निश्चित ही कुछ जो योग है इनके पक्ष में आ जाएंगे। फिर ये अगर सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करे, अन्य क्षेत्रों में प्रयास करे तो सफलता इनको अवश्य मिल जाएंगी और जीवन में अच्छी तरह से ये कार्य भी कर पाएंगी। लेकिन व्यर्थ की चीज़ों से अपने ध्यान को भटकाना है और फोकस जो लक्ष्य है उसको प्राप्त करने पर लगाना है तो सफलता मिल पाएंगी। लव मैरिज ना करें, जो समय आदि विवाह हेतु बताया है उस समय पर आगे बढ़े, सफलता ज़्यादा मिलेंगी। अभी विवाह से बचाव करना अच्छा है क्योंकि राहु की महादशा भी विवाह होने पर परेशानियों को बढ़ाती है, इसलिए धैर्य रखना, विवाह देरी से करना ही उचित रहेगा, अच्छा परिणाम प्रदान करेगा। लव अफेयर वगैरह किसी से ना रखें क्योंकि वो प्रेम विवाह, प्रेम विवाह में परिवर्तित नहीं हो पाएंगे, बल्कि मानसिक चिंता और धोखा देकर के जाएंगे। किसी पर जल्दी विश्वास ना करें, दूसरों के लिए अच्छा करते हैं तो यही सोच कर के करें कि कोई क्रेडिट नहीं मिलने वाला है, जिससे किसी प्रकार की मानसिक अशांति, चिंता न बने और जीवन में अच्छा परिणाम मिल सके। तो प्रिय दर्शकों, आज मैंने इनकी जन्म कुंडली से जो स्थिति निकल के आई है उसका अवलोकन किया है, विश्लेषण किया है। आप भी देखिए कि आपको क्या लगता है, इनको विवाह, प्रेम विवाह करना चाहिए, इनको सरकारी नौकरी लग सकती है, क्या स्थिति इनके लिए बनती है? आप बिल्कुल वीडियो में कमेंट करके बताइए ताकि इनके भी जो मन में संशय हो वो दूर हो सके। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।